दोस्तों, इस वीडियो में हम HDFC bank zero balance savings account opening का पूरा का पूरा प्रोसेस देखेंगे। एक एक स्टेप मैं आपको करके दिखाऊंगा। एक बार मैं आपको स्क्रीन पे भी दिखा देता हूँ ये पूरा का पूरा प्रोसेस कि कहाँ क्लिक करना है, कैसे इसके लिए अप्लाई करना है, ये सारा का सारा जो अकाउंट ओपनिंग का प्रोसेस है ये मैं पूरा का पूरा प्रोसेस आपको करके दिखाऊंगा। लेकिन ये सारा का सारा प्रोसेस हम देखेंगे वीडियो के अंत में। लेकिन सबसे पहले इस प्रोसेस को तो हम पाँच मिनट में देख लेंगे, यानी अकाउंट ओपनिंग का जो प्रोसेस है वो सिर्फ पाँच मिनट का काम है। लेकिन उससे पहले हमें ये तो पता होना चाहिए कि जिस बैंक में मैं अपने लिए एक सेविंग्स अकाउंट खुलवाने जा रहा हूं उस बैंक के क्या चार्जेस हैं, कहां कहां छोटी छोटी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा, छोटी छोटी जो भी सारी की सारी चीजें हैं, भाई कोई हिडन चार्जेस तो नहीं है, ये सारी की सारी चीजें पहले हम डिस्कस करेंगे, उसके बाद फिर हम अकाउंट ओपनिंग का प्रोसेस देखेंगे। ठीक है जी। अब यहाँ पे सबसे पहले तो HDFC bank की अगर मैं बात करूं तो आज की डेट में ये टोटल पांच अकाउंट्स हैं जिन्हें आप ऑनलाइन खुलवा सकते हो। इसके अलावा जो भी दो चार और अकाउंट्स हैं उनको आप ऑनलाइन नहीं खुलवा सकते, उसके लिए फिर आपको ब्रांच ही जाना पड़ेगा। ये मेन पांच अकाउंट है, ये पांचों के पांचों जो अकाउंट है इन्हें आप ऑनलाइन खुलवा सकते हो, जिनमें सबसे शानदार जो अकाउंट है वो है रेगुलर सेविंग्स अकाउंट, और उसके बाद जो सबसे ज्यादा चलता है वो है चलता है HDFC bank का मैक्स वाला जो अकाउंट है ये चलता है। बाकी ये आपकी मर्जी है, इसमें से कोई भी आप अकाउंट खुलवा सकते हो। अकाउंट ओपनिंग का जो प्रोसेस है, जो एक तरह से स्टेप्स हैं, वो सब अकाउंट के लिए सारे, यानी कि कहने का मतलब ये है कि अगर आपको चाहे ये खोलना है, ये खोलना है, कोई भी खोलना हो, जो प्रोसेस है वो सबके लिए सेम है, जो हम वीडियो के अंत में देखेंगे। ठीक है जी। ये पांच प्रकार के हैं। पहला जो है HDFC bank का रेगुलर सेविंग्स अकाउंट, इसका नाम है। ठीक है जी। इस अकाउंट की मैं बात करूं तो इस अकाउंट में जो HDFC bank है वो ये बोलता है कि अगर मान लो आप मेट्रो या फिर अर्बन एरिया में रहते हो, ठीक है जी, तो उस केस में आपको जो एवरेज मंथली बैलेंस है वो दस हज़ार रुपये मेंटेन करना है। अभी आप ध्यान से समझते चलना, ठीक है जी। फिर मैं बताऊंगा कि HDFC bank zero balance savings account, zero balance savings account का क्यों शोर है। ठीक है जी। पहली चीज ये है कि जो ये आपका रेगुलर सेविंग्स अकाउंट है, इसमें भी आप अगर मेट्रो में रहते हो या फिर अर्बन में रहते हो तो आपको दस हज़ार रुपये मेंटेन करना जरूरी है। ठीक है जी। ऐसे ही अगर आप सेमी अर्बन में रहते हो तो इस केस में आपको पाँच हज़ार रुपये मेंटेन करना जरूरी है, और अगर आप किसी ग्रामीण क्षेत्र में रहते हो तो उस केस में आपको पच्चीस सौ रुपये मिनिमम जो बैलेंस है अपने अकाउंट में, एवरेज बैलेंस, वो मेंटेन करना जरूरी है। ठीक है जी। लेकिन ये एक ऑप्शन देता है, बोलता है या तो अगर आप मेट्रो अर्बन, मेट्रो या अर्बन में रहते हो तो या तो आप दस हज़ार रुपये मेंटेन कर लो, या फिर आप एक लाख रुपए की एफडी बनवा लो जो कि कम से कम एक साल और एक दिन की होनी चाहिए। तो इस केस में HDFC bank बोलता है कि अगर आप दस हज़ार रुपये मेंटेन नहीं करना चाहते, अगर आप चाहते हो HDFC bank का जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट, तो इस केस में आप कोई बात नहीं एक लाख रुपए की एक साल और एक दिन की एफडी बनवा लो। यहां तक आपको समझ आ गया। ठीक है जी। ऐसे ही सेमी अर्बन ब्रांचेस की बात करें तो ये बोलता है भाई या तो पांच हजार मेंटेन कर लो या फिर आप पचास हजार रुपए की एक एफडी बनवा लो एक साल और एक दिन की, उस केस में फिर ये HDFC bank का जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट हो जाएगा। ठीक है जी। ऐसे ही अगर हम रूरल की बात करें तो इस केस में पच्चीस सौ रुपए या तो आप अकाउंट में मेंटेन कर लो या फिर आप पच्चीस हजार रुपए की एक एफडी बनवा लो एक साल और एक दिन की, तो उस केस में फिर ये जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट की तरह एक्ट करेगा। ऐसा मैं नहीं बोल रहा, ऐसा लिखा हुआ है, ऐसा HDFC bank की तरफ से लिखा हुआ है। और लोग क्या सोचते हैं, लोग सोचते क्या हैं, लोग आपको पढ़ाते भी यही हैं कि भाई एक लाख रुपए की, अब देखो zero balance savings account मान लो आप खोलने आए HDFC bank में, ठीक है, लेट सपोज अब जो भी इस अकाउंट को खोलने आ रहा है वो चाहता है कि zero balance savings account खुले, सिर्फ इसलिए कि उसका कोई भी बेफजूल का पैसा ना कटे। अब जीरो बैलेंस अकाउंट खोल के ऐसा थोड़ी है कि उसको अकाउंट में पैसा भी नहीं रखना, पैसा तो वो रखेगा। तो जब वो ये फीचर देखता है ना कि यार HDFC bank है, अब मर्जर के बाद तो देश का सबसे बड़ा बैंक हो गया, हर गली गली में उसकी ब्रांचेज हैं, बहुत अच्छा बैंक है, ठीक है, बैंक में कोई कमी नहीं है, बहुत अच्छा बैंक है। कस्टमर यही सोच के आता है बहुत अच्छा बैंक है, जगह जगह इसकी सर्विस है, ऑनलाइन अगर मैं कस्टमर केयर को करूँ तो भी बहुत अच्छी सर्विस है, तो कोई बात नहीं, मैं एक लाख रुपए की एक एफडी करवा लूंगा। भाई पैसा सेव करना है, एफडी हर कोई करवाता है, तो वो सोचता है कि चलो मैं एक लाख रुपए की एफडी करा लूंगा, इसी एफडी से चलो मेरा जो अकाउंट है वो जीरो बैलेंस का बन जाएगा, वो अकाउंट खोल लेता है। मैं ये नहीं कह रहा कि बैंक गलत है, बैंक बहुत अच्छा है, HDFC bank मतलब one of the finest bank है, लेकिन अगर कोई आ ही जीरो बैलेंस अकाउंट खोलने के लिए रहा है तो इस फीचर को पहले आप गहराई से समझो। इसके अंदर कोई नहीं बताता। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि भरी पड़ी है वीडियोस लेकिन कोई बताता नहीं है, डीप में कोई जाना ही नहीं चाहता, बस ऊपर से आएंगे जी, बताएंगे जी इस पर क्लिक कर दो, उस पर क्लिक कर दो, ये कर दो, वो कर दो, वो कर दो, आपका अकाउंट खुल गया। यार ये कोई तरीका थोड़ी है। अब यहाँ पे देखो छोटी सी एक term and condition HDFC bank ने लिखी हुई है जो आधे लोगों को समझ ही नहीं आती है, बस लगे हुए हैं पढ़ाने के लिए लेकिन आधे लोगों को समझ में कुछ आता नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे साफ लिखा हुआ है कि जो आप एफडी बनवाओगे, यानी ये एक लाख की अगर आप अर्बन में रहते हो, पचास हज़ार की अगर आप सेमी अर्बन में रहते हो, और रूरल में अगर आप रहते हो तो पच्चीस हज़ार की, जो ये आप एफडी बनवाओगे ये आपकी जो एफडी है वो सेविंग्स अकाउंट के साथ लिंक होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है, HDFC bank कह रहा है ऑटो स्वीप एफडी होनी चाहिए। अब ये ऑटो स्वीप एफडी किसी को पता तो है नहीं, बस लगे हुए हैं इस पर क्लिक कर दो, उस पर क्लिक कर दो, पढ़ाने के लिए बस वीडियोस डाले जा रहे हैं लोग, क्या फ़ायदा, मतलब बस लोगों का नुकसान कराना है, सीधी सी बात है। ये साफ बोल रहा है कि ऑटो स्वीप एफडी अगर आप करोगे तो ही हम इसको जीरो बैलेंस अकाउंट मानेंगे। ऐसा नहीं है कि आपने अकाउंट खोल लिया, आपने ऑनलाइन इसकी HDFC bank की ऐप खोली और एक लाख रुपए की एफडी कर दी, एफडी क्रिएट हो गई और आपका अकाउंट जीरो बैलेंस हो गया। नहीं होगा, जीरो बैलेंस नहीं होगा। कहीं अपने पैसे मत कटवा लेना कि जी एफडी बना दी और वो हो गया जी, जीरो बैलेंस नहीं होगा। ऑटो स्वीप एफडी होनी चाहिए। अब ऑटो स्वीप का मतलब क्या है, देखो ध्यान से समझना। ये मान लो आपका सेविंग्स अकाउंट है, ठीक है जी, ये क्या है अपना सेविंग्स अकाउंट, और ये क्या है एक लेट सपोज एफडी है, ठीक है जी। मान लो HDFC bank बोलते हैं कि मिनिमम जो थ्रेशोल्ड है, ठीक है, वो पच्चीस हज़ार रुपये होनी चाहिए, पच्चीस हज़ार रुपये एक थ्रेशोल्ड लिमिट होनी चाहिए, ठीक है जी। आपने कहा कि ऑटो स्वीप एफडी एक्टिवेट कर दो, तो HDFC bank ने कहा कि पच्चीस हज़ार रुपये की ऑटो जो है थ्रेशोल्ड लिमिट होनी चाहिए। यानी कहने का मतलब जैसे ही आपके सेविंग्स अकाउंट का बैलेंस पच्चीस हजार रुपए से ऊपर जाएगा तो जो ऊपर का बैलेंस होएगा उसकी एक एफडी बन जाएगी। कहने का मतलब जैसे अभी समझाता हूं, मान लो आपके सेविंग्स अकाउंट में टोटल बैलेंस हो गया पैंतीस हजार रुपए, ठीक है जी, पच्चीस हजार रुपए से ऊपर कितना बैलेंस गया, दस हजार रुपए, तो ये दस हजार रुपए की एक एफडी क्रिएट हो जाएगी, यानी इसमें पच्चीस हजार रुपए एक थ्रेशोल्ड लिमिट बैंक ने लगा दी, ठीक है जी। अब मान लो थोड़े टाइम के बाद आपके अकाउंट में जो है पचास हजार रुपए और आ गए, तो पच्चीस हजार तो पहले ही पड़े थे, ये पचास हजार और हो गए, यानी आपका कहने का मतलब बैलेंस हो गया पिचहत्तर हजार रुपए। तो ये पचास हजार रुपए यानी पच्चीस हजार से ऊपर का जो बैलेंस होएगा, थ्रेशोल्ड लिमिट से ऊपर का जो बैलेंस होएगा, उसकी एक और एफडी क्रिएट हो जाएगी, एफडी नंबर टू, ये पचास हजार रुपए की आपकी एक दूसरी एफडी क्रिएट हो जाएगी, ठीक है जी। लेकिन अब आप इसको ध्यान से समझो, ये बोल रहा है कि आप या तो दस, इस पे आ जाओ, ये जो पहले वाला है ना मेट्रो और अर्बन के लिए बता रहा हूं, ये बोल रहा है कि या तो आप दस हजार रुपये मेंटेन कर लो या फिर एक लाख रुपए की आप एफडी करवाओ, और एफडी जो है आपकी सेविंग्स अकाउंट से लिंक होनी चाहिए। ये मैं पच्चीस हजार तो बहुत अमूमन बात बता रहा हूं, कुछ कुछ अकाउंट तो hdfc bank के ऐसे हैं कि थ्रेशोल्ड लिमिट ही एक लाख रुपए की है, ठीक है। तो अब पच्चीस हजार, मान लो मैं पच्चीस हजार का ही एग्जाम्पल लेके चलता हूं, मान लो यही वाली चीज मैं करने लगता हूं, तो बैंक बोलेगा कि पच्चीस हजार रुपए तो कम से कम आपके अकाउंट में होने चाहिए, उसके ऊपर का जो बैलेंस है वो आपका फिर एफडी क्रिएट होएगी। यानी कहने का मतलब अगर आपको एक लाख रुपए की एफडी करवानी है जो आपके सेविंग्स अकाउंट से अगर आप चाहते हो कि लिंक होए, तो आपका बैलेंस कम से कम एक लाख पच्चीस हजार रुपए जब होएगा ना, तब जा करके पच्चीस हजार इसमें बचेंगे और ये जो एक लाख रुपए है इसकी एफडी बनेगी। यानी ये तो इससे भी बेकार फीचर हो गया, ये वाला जो फीचर है एफडी वाला, ये तो एवरेज बैलेंस मेंटेन करने से भी बेकार हो गया। सीधी सी बात है, इससे अच्छा तो ये है कि मैं पच्चीस हज़ार रुपये सेविंग्स अकाउंट में तो रख ही रहा हूँ, भाई एक लाख की एफडी मैं ऐसे ही बना लूंगा। समझ रहे हो आप मेरी बात को कि भाई इससे अच्छा तो यही है कि मैं अपना अकाउंट खोलूँ, अकाउंट के अंदर दस हज़ार रुपये मिनिमम बैलेंस रख लूँ और उसके अलावा एक लाख रुपये की एफडी करा लूँ, तो वो ज़्यादा मेरे लिए बेनिफिशियल है कि उसके लिए मेरे को टोटल एक लाख दस हज़ार रुपये का बैलेंस चाहिए होगा। तो ये छोटी छोटी जो चीज़ें हैं ना, ये आपको कोई नहीं बताएगा, इसके लिए बहुत ज़्यादा ना डीप में जाना पड़ता है और कोई टाइम खर्च करना नहीं चाहता, बस वीडियोस डाल के पैसा सबको कमाना, सीधी सी बात है। तो अगर आपको ज़रा सा भी लगता है कि हमारे एफर्ट्स, मतलब बहुत एफर्ट्स लगते हैं देखो कि बेस्ट डिलीवर करने के लिए, अगर आपको लगता है कि ज़रा सा भी वैल्यू एडिशन हुआ है आपकी नॉलेज में, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना ताकि हमें भी एक मोटिवेशन मिलती रहे। ठीक है जी, अब आगे बढ़ते हैं। अब hdfc bank के दूसरे जो सेविंग्स अकाउंट है उसको डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। ये भी बड़ी मेहनत के साथ मैंने निकाली है, एक एक हर बैंक की जो मतलब आज का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है ना वो मैंने निकाला है, ठीक है। आज की डेट में सबसे ज़्यादा rate of interest Jana small finance bank दे रहा है, तो ये पूरी लिस्ट है, ठीक है, कि सबसे ज़्यादा कौन दे रहा है, फिर कौन दे रहा है, फिर कौन दे रहा है, फिर कौन दे रहा है। ऐसे ही उसके बाद ये लिस्ट कंटिन्यूड है, फिर कौन दे रहा है, कौन दे रहा है, कौन दे रहा है, ठीक है। ये भारत के सभी बैंकों की लिस्ट है, सभी बैंकों की, ठीक है जी। फिर ऐसी तीस ये आगे आगे लिस्ट कंटिन्यूड है कि कौन दे रहा है, कौन दे रहा है। अगर मैं नीचे से बात करूँ ना तो एक दो तीन चार पाँच और छः, नीचे से भारत में छठे नंबर पे आता है hdfc bank. इतना कम रेट ऑफ इंटरेस्ट देता है एफडी के ऊपर। अगर आप एक साल की एफडी कराते हो तो सिर्फ सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट का आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। वहीं अगर मैं भारत में सबसे ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट कौन दे रहा है, वो दे रहा है जना स्मॉल फाइनेंस बैंक, ये दे रहा है साढ़े आठ परसेंट का। hdfc bank दे रहा है छः पॉइंट छः परसेंट का। अब आप खुद सोच के देखो कि बैंक, मैं ये नहीं कह रहा कि बैंक अच्छा नहीं है, ठीक है, बहुत अच्छा है, सर्विस वाइज बहुत अच्छा है, लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट की अगर हम बात करें तो आप दूसरे बैंकों से कंपेयर करो ना कि कितना कम रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें मिल रहा है, ठीक है। और ऐसे ही नीचे की तरफ अगर हम देखें तो सारे के सारे ये सरकारी bank, Union Bank of India, Indian Bank, Bank of Maharashtra, Indian Overseas Bank, ये सारे के सारे, ठीक है, मतलब सबसे कम रेट ऑफ इंटरेस्ट ये दे रहे हैं। अब बात आती है कि चलो पहले एक बार ये देख लेते हैं, आगे देख लेते हैं। अब जो दूसरा, ठीक है, ये मैंने आपको एफडी का भी बता दिया कि hdfc bank कहाँ खड़ा है, भारत के सभी बैंकों में hdfc bank का नंबर कहाँ पे पड़ता है, ठीक है जी। हो सकता है कि ये जो एफडी के रेट ऑफ इंटरेस्ट है ये आज थोड़े टाइम बाद, अगर आप दो तीन महीने बाद वीडियो देख रहे हो तो मे भी हो सकता है कि ये चेंज भी हो जाए, लेकिन रैंकिंग की चांसेस यही है कि अगर hdfc bank यहाँ पे है तो दो चार महीने बाद भी नीचे की नीचे ही लटक रहा होगा। हो सकता है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ के छः पॉइंट चार परसेंट हो जाए, हो सकता है कि सात परसेंट तक पहुंच जाए, तो वो जरूर चेंज हो सकता है अगर आप थोड़े टाइम बाद ये वीडियो देख रहे हो। लेकिन ये है कि रैंकिंग में ये नीचे ही रहेगा, ठीक है जी, क्योंकि अगर रेट बढ़ेंगे तो सारे बैंक बढ़ाएंगे, रेट घटेंगे तो सारे बैंक ही घटाएंगे, ठीक है जी। इसके बाद जो दूसरा सेविंग्स अकाउंट है hdfc bank का, वो है सेविंग्स मैक्स अकाउंट। पहला सबसे ज़्यादा famous account regular savings account ही है और दूसरा है मैक्स सेविंग्स अकाउंट, ठीक है। इसमें ये बोलते हैं कि पच्चीस हज़ार रुपये आपको कम से कम बैलेंस मेंटेन करना पड़ेगा, और दूसरा ये बोलता है सेकंड ऑप्शन कि यहाँ पे आप डेढ़ लाख रुपए की एफडी करवा सकते हो अगर आप मेट्रो सिटी में रहते हो, और ऐसे ही एक लाख की एफडी करा सकते हो अगर आप सेमी अर्बन या फिर रूरल एरिया में रहते हो। तो वही चीज़ है, गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है वाली बात है भाई। इससे अच्छा ये है, इसके इस पर कांटा ही लगा दो, सीधी सी बात है। क्योंकि देखो अगर तो पैसा है, पैसा है तो रख लो, क्योंकि मैक्स सेविंग्स अकाउंट की बात करूं तो इसकी थ्रेशोल्ड लिमिट ही एक लाख रुपए की है। एक लाख से ऊपर जब बैलेंस जाएगा ना तब एफडी जाकर के क्रिएट होएगी। यानी कहने का मतलब अगर मैं मेट्रो में रहता हूं तो इसकी मैं अगर बात मानूं कि डेढ़ लाख रुपए जो है कि आप एफडी करवा लो, तो मेरे अकाउंट में बैलेंस ढाई लाख रुपए पहले मेरे को रखना पड़ेगा, जिसमें से एक लाख रुपए तो यहीं सेविंग्स अकाउंट में रह जाएगा और बचा हुआ डेढ़ लाख रुपए की फिर एफडी बन जाएगी। तो इससे अच्छा मैं यही कहूँगा कि भाई पच्चीस हज़ार रुपये मैं मेंटेन कर लूँगा और उसके बाद मैं एक लाख रुपए की अपनी मर्जी से एफडी करवा लूँगा, ठीक है। आपकी इस चॉइस के ऊपर मेहरबानी, और मैं ये वाला प्रोसेस ही फॉलो कर लूँगा, ठीक है जी। तो इस एफडी के चक्कर में ये मत सोचना कि भाई जीरो बैलेंस हो गया, जीरो बैलेंस हो गया, खोल लिया, क्योंकि पागल बनाने वाली दुनिया बैठी है वीडियो बनाने वाली। तो प्लीज़ थोड़ा सा आप अच्छे से रिसर्च करके इसको करा करो, क्योंकि पैसा बेफजूल का किसी भी कस्टमर का कटना नहीं चाहिए, ठीक है जी। ऐसी तीसरा जो अकाउंट है वो है वुमेन सेविंग्स अकाउंट। इसके अंदर दस हज़ार रुपये मेट्रो और अर्बन ब्रांचेज में अगर आप रहते हो तो आपको दस हज़ार मेंटेन करना है, और ऐसी सेमी अर्बन या फिर रूरल में रहते हो तो इस केस में फिर आपको पाँच हज़ार रुपये मेंटेन करना है, ठीक है जी। इसके बाद आता है आपका hdfc bank का डीजी डीजी सेव अकाउंट। इसके अंदर अगर आप मेट्रो और अर्बन में रहते हो तो पाँच हज़ार रुपये मिनिमम बैलेंस मेंटेन करना है, और सेमी अर्बन और रूरल में रहते हो तो सिर्फ पच्चीस सौ रुपये ही मिनिमम बैलेंस मेंटेन करना है, ठीक है जी। ऐसे ही hdfc bank का सीनियर सिटीजन्स, ये सिर्फ वही लोग ओपन कर सकते हैं जिनकी उम्र साठ साल से ज़्यादा है। इस केस में जो है पाँच हज़ार रुपये, चाहे आप किसी भी लोकेशन में रहो तो पाँच हज़ार रुपये मिनिमम बैलेंस आपको मेंटेन करना पड़ता है। अब यहाँ पे मैं आपको इसके बाद बताऊंगा अकाउंट ओपनिंग का पूरा प्रोसेस, लेकिन उससे पहले एक चीज़ ये भी आती है कि भाई hdfc bank मान लिया बहुत अच्छा बैंक है, ठीक है, अगर तो कोई एवरेज बैलेंस मेंटेन कर सकता है तो बेस्ट अकाउंट है रेगुलर सेविंग्स अकाउंट, इसमें आप दस हज़ार रुपये मेंटेन करके इस अकाउंट को खुलवा सकते हो, ठीक है। और अगर कोई चाहता है कि मुझे खोलना ही जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट है तो उस केस में मैं पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि जीरो बैलेंस अकाउंट के लिए ना कोटक महिंद्रा बैंक का जीरो बैलेंस जो सेविंग्स अकाउंट है ना, इससे बेस्ट कोई अकाउंट नहीं है। कोई चार्ज नहीं है, सिर्फ एक डेबिट कार्ड का चार्ज लगता है, वो लगता है टोटल दो सौ निन्यानवे रुपये, ठीक है। अगर आप वर्चुअल डेबिट कार्ड का ऑप्शन चूज करते हो तो उस केस में तो वो डेबिट कार्ड का चार्ज भी जीरो हो जाता है। यानी कोई भी इस दो सौ, अगर फिजिकल डेबिट कार्ड घर मंगवाते हो ना तो दो सौ निन्यानवे रुपये के अलावा कोई खर्चा नहीं है। डेबिट कार्ड की बस फीस फीस का खर्चा है, उसके अलावा कोई खर्चा ही नहीं है, ठीक है। तो मतलब इसका जो लिंक है ना Kotak Mahindra bank zero balance का, ये भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। मतलब फाइनेस्ट बैंक है, मतलब बिल्कुल hdfc bank के एकदम आप ये मान लो कि ऐसे हैं दोनों के दोनों बराबर, तो बेस्ट बैंक है। अगर जीरो बैलेंस खोलना है तो कोटक के लिए जा सकते हो, अदरवाइज बैंकिंग के लिहाज में hdfc bank की कोई टक्कर नहीं है। बस ये चीज़ है कि लोग जब आकर के पढ़ाते हैं ना कि भाई आपका ये जीरो बैलेंस हो जाएगा, ये ऐसा हो जाएगा, आप एक एफडी करवा लो जीरो बैलेंस हो गया, वो चीज़ गलत है। अगर आप बस वो मेरा थोड़ा गुस्सा फूट गया कि जब आप पढ़ा रहे हो तो अच्छे से पढ़ाओ, ऐसा ना करो कि हाँ भाई बस आए और खुलवा दिया। अब आपको आपकी वीडियोज़ देख के पता नहीं कितने लोग अकाउंट्स खोलते होंगे, ठीक है, तो ऐसा ना हो कि उनके पैसे फिर आपकी वजह से कटें, वो चीज़ गलत हो जाती है, ठीक है जी। बाकी चलो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और एक बार हम ये देख लेते हैं कि HDFC bank zero ये जीरो बैलेंस तो है ही नहीं, hdfc bank का मान लो किसी को रेगुलर सेविंग, प्रोसेस सबका सेम है, ठीक है। आपको सबसे पहले पूरा प्रोसेस बताता हूँ। यहाँ गूगल क्रोम पे जाना है, यहाँ पे आपको जाकर के लिखना है HDFC bank savings account, ठीक है। तो ये सबसे पहले आपको लिखना है HDFC bank savings account. यहाँ पे ऑफिशियल लिंक पे ही जाना, बहुत सारे लिंक मैं आपको एक बार ये भी दिखा देता हूँ। नीचे ना काफ़ी सारे स्पॉन्सर्ड लिंक्स भी होते हैं, उस पर मत जाना, जो hdfc bank का ऑफिशियल लिंक है, जैसे ये सबसे पहला है, ये hdfc bank का ही है <coughs> सॉरी, तो इसी पे ही जाकर के आपको जो है अकाउंट ओपन करना है, ठीक है। तो ये ऑफिशियल hdfc bank की वेबसाइट पे आ गए हैं, ठीक है, किसी के भी फालतू चक्करों में नहीं पड़ना आपको। तो यहाँ पे जब आप आओगे तो ये देखो अलग अलग तरह की ये अकाउंट्स आपको दिखा रहा है। जैसे रेगुलर सेविंग्स अकाउंट है तो यहाँ ओपन इंस्टेंटली के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा तो रेगुलर सेविंग्स अकाउंट खुल जाएगा। सेविंग्स मैक्स अकाउंट खोलना है, ठीक है जी, तो यहाँ पे नीचे ऑप्शन दिखा रहा है ओपन इंस्टेंटली का, तो इससे खुल जाएगा। तो जैसे हम मान लो रेगुलर सेविंग्स अकाउंट खोलते हैं तो ओपन इंस्टेंटली के ऑप्शन पर मैं क्लिक कर दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। जो भी मोबाइल नंबर आपका आधार कार्ड के साथ लिंक है, सिर्फ वही मोबाइल नंबर आपको, वही वाला ही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है। उसके बाद सबसे नीचे फिर आपको स्टार्ट now के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर आपको ये सिलेक्ट करना है, मिस्टर मिसेज जो भी चीज़ है। फिर यहाँ पे आपको सामने अपना नाम एंटर करना है। उसके बाद नीचे फिर प्रोसीड के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। फिर नेक्स्ट पेज पर कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। इसको यहाँ पर आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है, या नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करने के बाद नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। फिर नेक्स्ट पेज पर आपको अपना आधार कार्ड का नंबर एंटर करना है। आधार कार्ड का नंबर एंटर करने के बाद नीचे चेक बॉक्स को सेलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे फिर आपको गेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। गेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज पर आपको मतलब जो भी आपका आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर पर वेरिफिकेशन के लिए एक ओटीपी भेजा जाएगा। वो ओटीपी फिर आपको यहाँ एंटर करना है। उसके बाद नीचे फिर आपको वेरीफाई ई केवाईसी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर ये फेच करेगा। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर आपको ये ले जाएगा। फिर नेक्स्ट पेज पर आपका जो भी होम टाउन है यानी आधार कार्ड बेस्ड आपका जो भी एड्रेस है उसके सबसे नज़दीक जो भी hdfc bank की ब्रांच होएगी वो ब्रांच यहाँ से आपको सेलेक्ट करनी है। वो ब्रांच सेलेक्ट करने के बाद फिर सबसे नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर नेक्स्ट पेज पर ये एम्प्लॉयमेंट टाइप और मतलब एक तरह से आपकी बेसिक डिटेल पूछ रहा है, जैसे एम्प्लॉयमेंट टाइप में आप सैलरीड हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, ऐसे ही आपकी ऑर्गेनाइजेशन किस टाइप की है तो वो यहाँ से आप ड्रॉप बॉक्स में से सेलेक्ट कर सकते हो। आप जिस कंपनी में काम कर रहे हो फिर आपको उसका नाम यहाँ पर एंटर करना है। तो ये सारी की सारी जो भी बेसिक बेसिक डिटेल्स हैं ये सारी डिटेल्स आपको एंटर करनी है। उसके बाद नीचे फिर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है जी। फिर उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ये आपको अकाउंट दिखा रहा है, जैसे रेगुलर सेविंग्स अकाउंट है। अब जिसके लिए मैं अप्लाई कर रहा हूँ वो रूरल एरिया में रहते हैं, तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली ये दिखा रहा है कि पच्चीस सौ रुपये जो है आपको मिनिमम बैलेंस मेंटेन करना है। इसके साथ ये भी दिखा रहा है कि आप जो है वो एफडी वाली फैसिलिटी भी अवेल कर सकते हो, तो वो मैंने आपको सारा का सारा प्रोसेस बता ही दिया, ठीक है जी। उसके बाद नीचे फिर आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ये आपसे आपका फादर का नेम पूछ रहा है, मदर का नेम पूछ रहा है, नीचे पूछ रहा है कि किसी को अगर आप नॉमिनी बनाना चाहते हो। अब नॉमिनी का सिंपली मतलब ये है कि अगर अकाउंट होल्डर को कुछ हो जाता है तो उस केस में सारा का सारा पैसा नॉमिनी को दे दिया जाता है। तो यहाँ पे हम नॉमिनी की पूरी की पूरी डिटेल्स एंटर कर सकते हैं। उसके बाद सिंपली नीचे फिर हमें प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर नेक्स्ट पेज पर ये आपको चेक बॉक्स दिखाएगा, ये सारे ही चेक बॉक्स को आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद सिंपली आपको फिर नीचे जो सबसे नीचे है I agree के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर नेक्स्ट पेज पर आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको सारी की सारी आपकी डिटेल्स मिल जाएगी, जैसे कि आपका अकाउंट नंबर क्या है, आपकी कस्ट आईडी क्या है, आईएफएससी नंबर क्या है, ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। अगर आप ब्रांच नहीं जाना चाहते, घर बैठे बैठे ही करना चाहते हो, तो नीचे आपको जो है वीडियो केवाईसी का ऑप्शन दिखा रहे हैं, क्योंकि केवाईसी किसी भी अकाउंट में मस्ट है। तो यहाँ पे हम सबसे नीचे जैसे ही स्टार्ट वीडियो केवाईसी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, हमारे सामने hdfc bank का एक जो एम्प्लॉय है वो हमारे सामने आ जाएगा। वो हमसे रिक्वेस्ट करेगा कि आप जो है अपना ओरिजिनल पैन कार्ड दिखा दीजिए, आपकी फोटो कैप्चर हो जाएगी और एक ब्लैंक पेपर पे आपको अपने सिग्नेचर करके देने होंगे, ताकि कल को अगर आप कोई भी चेक वेक जो है उसको अगर आप साइन करते हो तो आपके सिग्नेचर बैंक इजीली वेरीफाई कर सके। तो ये सिंपल सा प्रोसेस रहेगा। आपकी फिर जो केवाईसी है वो कंप्लीट हो जाएगी और आपको ब्रांच जाने की इवन कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो ये सिंपल सा प्रोसेस था hdfc bank का अकाउंट ओपनिंग का। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो अभी के लिए this is end of the video. Thanks for listening and thank you all.